बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। लास्ट टाइम आप अगर याद करें, रिकॉल करें, तो हमने एक्चुअली डिस्कस ये किया था कि हमारा जो कंसर्न होता है वो होता है कि पूरी की पूरी पॉपुलेशन को स्टडी करना, लेकिन हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं कि हम उस पूरी की पूरी पॉपुलेशन से डेटा ले सकें। तो रिसोर्सेज क्या है हमारे पास कि हम चंद वैल्यूज़ जिसे सैंपल कहते हैं उससे डेटा लें, लेकिन जो मेन टारगेट है वो ये नहीं है कि हमने सिर्फ एक सैंपल ले लेना है, वहाँ से कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेनी है। लेकिन कंसर्न हमारा ये है कि आल्दो इंफॉर्मेशन हमने सैंपल से ली है, लेकिन इम्प्लीमेंट हमने उसको ओवरऑल पॉपुलेशन करना है। इसी को ही स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस कॉल करते हैं। तो इसका मतलब है सैंपल लेने के लिए हमें पहले सैम्पलिंग करनी है। तो sampling is a procedure of selecting a sample from the population. और कल हमने देखा था लास्ट लेक्चर में कि सैम्पलिंग करने के दो मेथड हैं, sampling without replacement, sampling with replacement. Without में हम क्या करते हैं, पहले दो यूनिट फर्ज करें सेलेक्ट करने हैं, एक यूनिट सेलेक्ट कर लिया, पेपर स्लिप पे नाम लिख दिया ए बी सी डी, एक यूनिट सेलेक्ट कर लिया, लाइक ए सिलेक्ट हो गया। अब उसकी जो पेपर स्लिप है वो दोबारा से हम रिटर्न में नहीं करेंगे। तो इसका मतलब है कि अब हमारे पास अब तीन पेपर स्लिप और रह गई, बी, सी और डी। अब इनमें से ही एक पॉसिबिलिटी है, पॉसिबल लफ्ज बोल रहा हूं तो बी भी तो आ सकता है, तो हमारा एक सैंपल कंप्लीट हो जाता है जिसे आप ए बी। लेकिन विद में क्या होता है, हम जब एक यूनिट सेलेक्ट कर लेते हैं लाइक ए, और उसकी जो पेपर स्लिप है वो हम दोबारा रिटर्न कर देंगे, वापस कर देंगे, वहीं रख देंगे, और एक और पेपर स्लिप दोबारा से उठानी है। अब जाहिर है अब दोबारा से पेपर स्लिप उठाएंगे तो हो सकता है कि ये दोबारा से ही ए सिलेक्ट हो जाए, तो बिल्कुल इसलिए विद रिप्लेसमेंट में आप देखते हैं कि कोई भी जो यूनिट्स होता है आ, वो दोबारा से नहीं सिलेक्ट होगा। ये देखें विदाउट में अगर ए है तो फिर बी आया, ए के साथ ए नहीं आएगा, ए है तो सी आया है, ए है तो डी आया है, बी है तो सी आया है, बी है तो डी आया है, सी है तो डी है। लेकिन विदाउट विद रिप्लेसमेंट में क्या होता है, रेपिटेशन is possible, क्योंकि यूनिट्स वही हैं, ए है मे बी दोबारा ए सिलेक्ट हो जाए, बी है हो सकता है दोबारा से बी सिलेक्ट हो जाए, सी, और इसीलिए इसके जो फार्मूले में हैं वो दोनों डिफरेंट हैं। ये देखें ये 16 पॉसिबल सैंपल ले सकता है और जो विद है विदाउट है वो पॉसिबल 6 सैंपल ले सकता है। एक्चुअली जो नेक्स्ट हमारा टारगेट है वो हमने ये करना क्या है कि किस तरह से सैंपल के जो कुछ रिजल्ट्स हैं वो पॉपुलेशन के जो रिजल्ट्स हैं उसके साथ मैच कर जाते हैं, उनका कोई ना कोई उनके साथ कनेक्शन है। तभी तो पॉसिबल है कि हम सैंपल इंफॉर्मेशन, सैंपल रिजल्ट्स तो सैंपल से लें, लेकिन इंफॉर्मेशन हम पॉपुलेशन की कैलकुलेट करें। तो उसके लिए ये छोटी सी एक एक्सरसाइज है जिससे ये कंसर्न करना है कि किस तरह से आप पॉपुलेशन के रिजल्ट्स को सैंपल के रिजल्ट्स के साथ जो है वो मैच कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल है, consider a population of four fish with length. तो टोटल हमारे पास चार फिश की पॉपुलेशन है और डेटा क्या है, हमने उनकी लेंथ का डेटा लिया हुआ है। जो फर्स्ट फिश है उसकी लेंथ जो है वो 18 इंचेस की है, सेकंड फिश 20 इंच लेंथ की है, 22 इंच और 24 इंच लेंथ की है। पहला काम है select all possible samples of size two without replacement. ये साइज टू लाजमी नहीं है टू, लेकिन एक्सरसाइज के तौर पर आप समझ लें या आपके कोर्स में समझ लें कि दो साइज के सैंपल्स ही हैं। तो पहला तो काम हमारे पास यही होगा कि हम इंफॉर्मेशन सॉर्ट करके लिख लें। Capital N total values in the population four, small n how many uh, uh, size should be of a sample, two, method without replacement, possible samples, formula पड़ा हुआ है सिक्स और सैंपल्स हमने सिलेक्ट कर लिए। इस दफा मैंने चूंकि अब हमने कुछ कैलकुलेशंस परफॉर्म करनी है तो करना आपको ये है कि ए, अगर ए फिश सेलेक्ट होती है तो उसका डेटा सेट जो है वो है 18 इंचेस, और अगर वो बी सेलेक्ट होता है साथ उसके तो फिर 20, यानी कि अगर आप पहला सैंपल लेंगे तो उसकी जो न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन आपके पास आएगी वो आएगी 18 और 20, यानी कि एक फिश 18 इंचेस लेंथ की है और दूसरी जो है वो 20 इंच लेंथ की है, एंड सो ऑन। तो सिक्स पॉसिबल सैंपल्स हमें पता है विदाउट रिप्लेसमेंट में पॉसिबल सिक्स सैंपल्स बनने हैं, और ये मैंने पॉसिबल सिक्स सैंपल्स जो हैं वो बना लिए और साथ उनके जो रीडिंग्स हैं आ, वो भी हमने आ, नोट कर दी कि ये क्या रीडिंग्स क्या है। इसके बाद आपने करना क्या है, आ, जो कंसर्न है construct sampling distribution of sample means. Sample means की हमने आ, आ, जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन हमने सेलेक्ट करनी है। सैंपल मीन्स, तो पहला काम तो हमें सैंपल सेलेक्ट करना, ओके हमने सेलेक्ट कर ली। अब आपने क्या करना है, हर जो सैंपल है जो कि छह सैंपल्स हैं उसका मीन कैलकुलेट करना है। इसका अगर मीन कैलकुलेट करना हो तो कैसे करेंगे, 18 प्लस 20 डिवाइडेड बाय 2, ये इसका मीन आ जाएगा। क्या आएगा मीन इसका? 19। इसी तरह से 18 प्लस 22 डिवाइडेड बाय 2, चूंकि दो वैल्यूज हैं, दो वैल्यूज का मीन, दो वैल्यूज का मीन, दो वैल्यूज का मीन, तो दो वैल्यूज का मीन। छह सैंपल्स हैं, यहां लिखा हुआ है सैंपल्स के आपने क्या कैलकुलेट करने हैं, मीन्स। तो आपने छह के छह सैंपल्स के मीन्स कैलकुलेट कर लिए। 18 और 20 का मीन 19 बनता है, 18 और 22 का मीन 20 बनता है, 18 और 24 का मीन 21 बनता है, 21 बनता है, एंड सो ऑन। तो ये सारे के सारे मीन। अच्छा, फर्ज करें मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं कि कितने सैंपल ऐसे हैं जिनका मीन 19 इंचेस बनता है, तो हम आ, इस सब को नोट करते हैं। आप कहते हैं हाँ एक, ये एक है और ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो सिर्फ एक। और क्वेश्चन किया जाए कि कितने सैंपल्स ऐसे हैं जिनका मीन 21 बनता है, तो फिर हम इसको पढ़ना शुरू करेंगे और इस दफ़ा कहेंगे जी एक और दो। तो इस तरह से याद करें कि हमने जब अपना स्टेटिस्टिक्स का लेक्चर स्टार्ट किया था तो कहा था कि अगर आपके पास ओरिजिनल रीडिंग्स हों और हमने उनको ज़रा एक तरतीब के साथ एक लिखना है, एक टेबल बना के लिखना है, और उस टेबल का हमने नाम दिया था फ्रीक्वेंसी टेबल। तो बजाय इसके कि हम ये जो सिक्स मीन्स हैं बार बार देखें कि कौन सा मीन कितनी दफ़ा आ रहा है, हम इसका एक टेबल बना के जो है आप वो लिख देते हैं। 19 जो मीन 19 है वो वन टाइम अकर कर रहा है, 20 भी वन टाइम है, 21 टू टाइम्स है, 22 वन टाइम है, 23 वन टाइम है। तो ये टोटल जो है वो सिक्स मीन्स जो थे इसमें एक एक दफ़ा 19 है, एक सैंपल का मीन 20 है, एक का 21 है, एक का 22 है और एक का मीन जो है वो 23 है। तो मैंने मीन्स का, मेरे पास डेटा तो चार वैल्यूज का था, लेकिन ये जो सिक्स हैं ये सिक्स सैंपल के मीन्स हैं, मैंने इन मीन्स का एक फ्रीक्वेंसी टेबल बना दिया। फ्रीक्वेंसी का मतलब पता आपको, how many number of observations each time. इसके बाद जरा याद करें हमने एक रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कॉलम पढ़ा था। रिलेटिव फ्रीक्वेंसी याद है किसी को? रिलेटिव फ्रीक्वेंसी, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या थी? फ्रीक्वेंसी डिवाइडेड बाय, शाबाश, sum of frequency, frequency divided by sum of frequency. अगर आप पहले कॉलम की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी लेंगे तो इसकी तो फ्रीक्वेंसी है one divided by sum of frequency six, तो ये इसकी बन गई रिलेटिव फ्रीक्वेंसी।
Similarly one by six, one by six, तो हम रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कॉलम बना लेंगे। One divided by six, one divided by six, two divided by six, one divided by six और वन डिवाइडेड बाय सिक्स। और ये भी याद करें कि रिलेटिव फ्रीक्वेंसी का जो सम होगा वो हमेशा वन होगा। अच्छा, अब जरा थोड़ा सा जब प्रोबेबिलिटी हमने पढ़ी थी, प्रोबेबिलिटी में देखें कि उसमें मैंने आपको जो पहली एक बड़ी बेसिक सी डेफिनेशन लिखी थी प्रोबेबिलिटी की, वो क्या लिखी थी, याद करें शाबाश। वो हमने लिखी थी N A over N S. अगर मैं आपको कहूं कि एक सैंपल मैंने छह सैंपल टोटल हैं, एक सैंपल मैंने सिलेक्ट करना है, क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो सैंपल सिलेक्ट होगा जिसका मीन 19 है? आप कहें जी छह में से एक, तो वन बाय सिक्स। वो कॉइन वाली एग्जांपल याद करें, हेड टेल, हेड आने का चांस वन बाय टू, क्योंकि दो पॉसिबल, एक हेड। बीस के सिलेक्ट होने का क्या चांस है? बीस सिर्फ एक दफा आ रहा है, टोटल कितने हैं? छह, वन बाय सिक्स। लेकिन ट्वेंटी वन के सिलेक्ट होने का चांस क्या होगा? दो है ट्वेंटी वन, तो टू बाय सिक्स। कहने का मकसद ये है कि एक्चुअली रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है इसी को ही हम प्रोबेबिलिटी कह देते हैं। तो हमने पहले क्या करना है, सैंपल्स लेने हैं, फिर हर सैंपल का मीन कैलकुलेट करना है, फिर उस मीन का एक टेबल बना लेना है, उस टेबल से रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर लेनी है और उस ही रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को हम प्रोबेबिलिटी भी कॉल करते हैं। और ये जो टेबल है जिसमें आप मीन्स लिखते हैं, फिर फ्रीक्वेंसी लिखते हैं और फिर एक और एक्स्ट्रा कॉलम रिलेटिव फ्रीक्वेंसी या प्रोबेबिलिटी लिखते हैं, इसको हम कहते हैं sampling distribution of sample means. हमने सैंपल मीन्स की सारी डिस्ट्रीब्यूशन बता दी कि मीन्स, ये मीन कितनी दफा आ रहा है, ये मीन कितनी दफा आ रहा है, ये मीन कितनी दफा आ रहा है, हर एक के आने का क्या चांस है, हर एक के आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो इसको हम कहते हैं कि ये हमने sampling distribution of sample means है। तो याद कर लें कि हमने अभी तक क्या किया हुआ है, हमने सारे सैंपल्स लिए, हर सैंपल्स का मीन ले लिया, फिर उसका टेबल बना लिया और फिर उसकी रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जिसको हम प्रोबेबिलिटी भी कॉल करते हैं, अब हमने उसकी प्रोबेबिलिटी। अच्छा, अब ये बताएं कि ये जो छह सैंपल हैं, क्या हर सैंपल का मीन एक जैसा ही है? नहीं, किसी का 19 है, किसी का 20 है, किसी का 22 है, किसी का 23 है। ओके, स्टेटिस्टिक्स में जो चीज भी वेरी करती है, जिसमें भी वेरिएशन आ जाए, जो एक जैसी ना रहे, तो आप समझ लें कि हम उसकी दो इंफॉर्मेशन जरूर कैलकुलेट करते हैं। हम कहते हैं चूंकि ये वेरी कर रही है, ये सारी एक जैसी नहीं है, तो जरा इसका मीन तो कैलकुलेट करके देखें। और फिर दूसरा आता है कि जी क्या हर वैल्यू मीन ही होगी? नहीं, हर वैल्यू मीन तो नहीं होगी। तो फिर हमारी इंटरेस्ट होती है उसकी वेरिएशन कैलकुलेट करने में।
और वेरिएशन किससे कैलकुलेट करते हैं? वेरिएंस के साथ। तो दो टूल मुझे इस पे लगाने हैं। किस पे? मीन्स पे। कितने मीन? छह, एक 19, एक 20, दो दफा 21, एक दफा 22 और एक दफा 23। तो आपने टेबल बना लिया है और ऊपर देखिए मैंने क्वेश्चन लिखा हुआ है कि हमने मीन फाइंड करना है, मीन, फिर वेरिएंस फाइंड करना है, फिर स्टैंडर्ड एरर फाइंड करना है। किसका? Sampling distribution of sample means का। जो हम ये टेबल बना चुके हैं मीन्स का, सिक्स मीन्स का टेबल बना चुके हैं, अब हम इस सिक्स मीन्स का दोबारा से मीन लेना है। तो क्या कहेंगे इसको फिर? मीन ऑफ मीन्स, बिल्कुल सही है, हमने मीन ऑफ मीन्स लेने हैं। तो ये वो जो पीछे मैंने एक टेबल बनाया था, क्योंकि वहां पर मैंने लिखा हुआ है सैंपल मीन, और हमें पता है कि सैंपल मीन की जो नोटेशन है वो है एक्स बार, और साथ उसके प्रोबेबिलिटीज जो है वो हमने सारी की सारी जो है वो मेंशन कर दी है। तो प्रोबेबिलिटीज हमने मेंशन कर दी है और मीन्स हमने साथ मेंशन कर ली है। अब सबसे पहला काम क्या करना है, हमने मीन्स फाइंड करने हैं। मीन ऑफ मीन्स, जो छह मीन है हमारे पास, उन मीन्स का दोबारा से मीन फाइंड करना है। नोटेशन क्या यूज करेंगे? मीन ऑफ मीन्स, सबस्क्रिप्ट में एक होता है ना सुपरस्क्रिप्ट, ऊपर लिखते हैं, सबस्क्रिप्ट नीचे लिखा, मीन ऑफ मीन्स, मीन लेना है, वैल्यूज का नहीं, वैल्यूज तो चार है, सोलह, अठारह, बीस है, बाईस है, लेकिन हमारे पास यहां छह हैं। ये छह क्या हैं? ये छह मीन्स हैं, छह सैंपल्स के मीन्स हैं, तो हमने मीन ऑफ मीन्स लेना है। तो ये वाला फार्मूला हम यूज करेंगे, क्या? Summation P x bar, P को एक्स बार से मल्टीप्लाई करके सम कर देंगे। ओके, ये देखिए P of x bar column बनेगा, 19 मल्टीप्लाई वन बाय सिक्स, nineteen by six. आप इसको डेसिमल में नहीं कन्वर्ट करेंगे, ऐसे ही रहने देंगे फ्रैक्शन में, वरना मुश्किल हो जाएगी। 20 multiply one by six, twenty by six, twenty one multiply two by six, forty two by six, and then twenty two by six and twenty two by six. तो हमने सैंपल के मीन्स कैलकुलेट किए तो वो बन गया one twenty six by six, और इसको जब हमने सॉल्व किया तो वो बन गया इक्कीस, ट्वेंटी वन। इसका मतलब है कि कोई सैंपल है उसका मीन 19 है, किसी सैंपल का मीन 20 है, किसी का 21 है, किसी का 22 है और किसी का 23 है। ये जो सिक्स सैंपल्स हैं, अगर आप इनका दोबारा से मीन लें तो ये जो मीन बनता है वो 21 बनता है।
क्या हर सैंपल का मीन 21 है? नहीं जी, किसी का 19 भी है, 20 भी है, 22 भी है, 23 भी है, तो वेरिएशन है। ओके, अब इस वेरिएशन को मेजर कैसे करना है? कौन सा स्टैटिस्टिक्स का फार्मूला है जो इस वेरिएशन को भी मेजर करता है? तो वेरिएंस, वेरिएंस वो, वो, वो स्टैट्स का टूल है जो हमें ये बताता है कि जी सारी वैल्यू मीन नहीं है बल्कि वैल्यूज मीन की सराउंडिंग्स में है, कितनी वेरिएशन आ रही है। तो अब हमें क्या कैलकुलेट करना है? Variance of means, not variance of data, variance of means. और वेरिएंस ऑफ मीन्स कैलकुलेट करने का नोटेशन वेरिएंस ऑफ मीन्स, क्या फार्मूला क्या है? Summation P X bar square, यानी कि इसको 19 को पहले स्क्वायर करना है, इस 19 को स्क्वायर करना है, फिर उसको वन बाय सिक्स से मल्टीप्लाई करना है एंड then add करना है, ये बनता है। And then summation P X bar, वो हम पहले कैलकुलेट कर चुके हैं, समेशन पी एक्स बार चूंकि 21 है और उसका स्क्वायर। तो ये है आपके पास वेरिएंस कैलकुलेट करने का फार्मूला अगर आपने सैंपल मीन से उसको कैलकुलेट करना हो। तो जो पहली रीडिंग आ रही है, आ, 2656 बाई 6, उसको जब आप करेंगे तो वो ये इसका स्क्वायर 21, तो हमारे पास आ जाएगा 1.67 इंच स्क्वायर। हमें पता है वेरिएंस का जब आप स्क्वायर, वेरिएंस के जो यूनिट्स होते हैं वो square of the original units होते हैं। तो हमने ये दो कैलकुलेशन परफॉर्म कर ली हैं, मीन और वेरिएंस। अब जो तीसरी इंफॉर्मेशन है वो है स्टैंडर्ड एरर। अच्छा, याद करें जो वेरिएंस होता है उसके स्क्वायर रूट को क्या कहते हैं? वेरिएंस के स्क्वायर रूट को क्या कहा जाता है? शाबाश, बिल्कुल सही है, स्टैंडर्ड डेविएशन। तो वेरिएंस का जो स्क्वायर रूट है उसे हम स्टैंडर्ड डेविएशन कॉल करते हैं। फर्क सिर्फ ये है कि ये जो डेटा सेट है ये ओरिजिनल डेटा सेट नहीं है बल्कि मीन्स हैं। तो अगर आप वेरिएंस ऑफ मीन्स उसका स्क्वायर रूट लेंगे तो उसे हम स्टैंडर्ड डेविएशन की बजाय स्टैंडर्ड एरर का वर्ड लिख देंगे। क्लियर? देखें वेरिएंस ऑफ मीन्स का अगर तो हो ना वेरिएंस ओरिजिनल डेटे का, उसका स्क्वायर रूट लें तो स्टैंडर्ड डेविएशन, लेकिन अगर ये हो वेरिएंस ऑफ मीन्स उसका अगर आप स्क्वायर रूट लेंगे तो उसे हम स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मीन की बजाय जस्ट वर्ड लिख देते हैं स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन। और ये आपको याद है कि मैंने क्या किया हुआ है, बस वेरिएंस का स्क्वायर रूट भी तो लिया हुआ है।
वेरिएंस आपके पास ये आ रहा था और ये मैंने उसका जो है वो स्क्वायर रूट जो है वो मेंशन कर दिया which is 1.29। तो इस स्लाइड में मैंने कुछ सैंपल रिजल्ट्स लिए। छह सैंपल्स बने, हर सैंपल का मीन अलहदा से था, ओवरऑल मीन कैलकुलेट किया 21 बन रहा था। फिर सिक्स सैंपल्स, हर सैंपल का मीन 21 नहीं था, वेरिएशन थी, वेरिएशन मेजर की तो वो 1.67। ये तो थी सैंपल साइज। अब ज़रा थोड़ी सी कैलकुलेशन हम करते हैं जो कि हमारे पास ओरिजिनल पॉपुलेशन थी। मैंने फिर वही वर्ड लिखा हुआ है, calculate the mean and the variance, लेकिन इस दफ़ा मैंने कहा हुआ है पॉपुलेशन। पॉपुलेशन में याद करें सिर्फ मेरे पास चार वैल्यूज थी, एक था 18, 20, 22, 24। मैंने अब उस चार वैल्यूज का पहले मीन कैलकुलेट करना है। ये मेरे पास चार वैल्यूज थी 18, 20, 22, 24, और हमें पता है चार वैल्यूज का मीन कैसे कैलकुलेट करेंगे, चारों को ऐड कर ले, चार पे डिवाइड कर दें तो 84 को 4 पे डिवाइड कर दिया है और 21। ये मैंने एक्स बार क्यों नहीं लिखा, म्यू लिखा हुआ है। वो इसलिए म्यू लिखा हुआ है कि ये जो चार वैल्यूज हैं ये किसी एक सैंपल की नहीं है, ये ओवरऑल पॉपुलेशन की वैल्यूज हैं। तो 21 उसका जो है अब वो मीन आ गया। अब क्या हर वैल्यू 21 है? नहीं जी, हर वैल्यू तो 21 नहीं है, वेरी कर रही हैं, बिल्कुल वेरी कर रही हैं, तो इनमें वेरिएशन भी होगी। तो अब हम इन चार वैल्यूज की वेरिएशन कैलकुलेट करेंगे। वेरिएंस का फार्मूला याद करें क्या था, deviation of values from mean. चूंकि ये पॉपुलेशन है तो मीन को हम एक्स बार नहीं लिखेंगे, म्यू लिखेंगे, स्क्वायर करेंगे और डिवाइडेड बाय एन। तो 18 माइनस 21 3 बनता है, स्क्वायर 9, 20 माइनस 21 1 बनता है, स्क्वायर 1, 22 माइनस 21 1 बनता है, स्क्वायर 1, 24 माइनस 21 3 बनता है, स्क्वायर 9। तो ओवरऑल सम किया 20, 20 divided by the number of values which is 4 in the population, so the 5। Population का मीन 21, पॉपुलेशन का वेरिएंस 5। अब जरा थोड़ा से सैंपल के रिजल्ट याद कर रख लें। सैंपल 6 सैंपल्स के मीन्स 21 और वेरिएंस 1.67। अब एक्चुअली कनेक्शन क्या है? Verify the properties of sampling distribution of means, यानी कि क्या रिजल्ट्स थे। पहला रिजल्ट देखें। पहला रिजल्ट ये क्या है? ये है मीन ऑफ मीन्स, यानी कि सैंपल लिए 6, हर सैंपल का मीन लिया, 6 मीन आ गए, उनका दोबारा से मीन लिया, प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर आप सैंपल्स ले लें, हर सैंपल का मीन ले लें और फिर उसका दोबारा से मीन ले लें, एग्जैक्टली आंसर वही आएगा जो कि पॉपुलेशन के मीन का होगा। और ये हम प्रूव भी कर चुके हैं। नोट करें, इसका भी आंसर 21 था और जब पॉपुलेशन की चार वैल्यूज का हमने आंसर कैलकुलेट किया तो वो भी, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिखा हुआ है मीन ऑफ मीन्स, यानी कि ये चीज is equal to the population mean. तो mean of means is equal to the population mean, ये पहली प्रॉपर्टी है। लेकिन जरा दूसरी प्रॉपर्टी याद करें कि जो मीन वेरिएंस ऑफ मीन्स था सैंपल के लिए था 1.67, लेकिन पॉपुलेशन का याद करें कितना था, पॉपुलेशन का वेरिएंस था 5, वो नहीं बराबर, वो बराबर तो नहीं है लेकिन वो आपस में लिंक अप जरूर है इस फार्मूले से कि जो सैंपल के मीन्स हैं वो पॉपुलेशन मीन्स के साथ डायरेक्टली लिंक नहीं है बल्कि इस रिलेशन से लिंक है, n minus n over n minus one sigma square by n. और जो कैपिटल एन है वो क्या चीज़ है, वो कैपिटल एन है पॉपुलेशन का साइज। अब जरा इसमें वैल्यूज पुट करें, four minus two over four minus one, और ये क्या चीज़ है सिग्मा स्क्वायर, ये पॉपुलेशन का वेरिएंस है, बिल्कुल सही है 5। और अब अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे four minus two two, two divided by three multiply by five by two, exactly यही आंसर आएगा, that is 1.67। तो it means कि ये तो दोनों डायरेक्टली इक्वल होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो मीन है वो डायरेक्टली इक्वल तो नहीं होगा, लेकिन वो पॉपुलेशन मीन्स के इस फैक्टर्स के साथ इक्वल होगा। और ये जो फैक्टर है n minus n over n minus one, इसे हम, आ, एफ पी सी कॉल कर देते हैं, इसे हम कह देते हैं फाइनाइट पॉपुलेशन करेक्शन। तो पर्पस समझाना ये था कि जो सैंपल्स आप लोग लेते हैं उसके जो कुछ रिजल्ट्स हैं वो पॉपुलेशन के रिजल्ट्स के साथ उसी तरह से मैच करते हैं। अब यही जो एक्सरसाइज है वो हम सैंपल अपना बदलेंगे, सैंपल विद रिप्लेसमेंट करेंगे, लेकिन एक्सरसाइज सारी वही रिपीट करनी है। तो इस एक्सरसाइज में क्या करना है, पहले सैंपल्स लेने हैं, कितने बनेंगे, 16 सैंपल, यस। और ये मैंने 8 सैंपल ये कैलकुलेट कर लिए और 8 सैंपल ही ये कैलकुलेट कर लिए, 16 सैंपल्स बन गए। अब याद करें क्या करना है, construct the sampling distribution of sample means. Her sample का हमें मीन कैलकुलेट करना है। अब इस दफा हमारे पास 6 नहीं 16 सैंपल्स हैं, तो 8 सैंपल, उनकी रीडिंग्स और उनके मीन्स। पहला सैंपल का मीन चूंकि 18 18 18 बनेगा, 18 और 20 का मीन 19 बनेगा, 18 22 का मीन 20 बनेगा एंड सो ऑन, और फिर अगले आठ सैंपल्स और उनके मीन्स। ओके, अब ये टोटल 16 मीन बनते हैं 6 मीन्स की बजाय। कितने सैंपल हैं जिसका मीन 18 है? अब हमें वो सारा one by one search out करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कितने सैंपल्स ऐसे हैं जिनका मीन जो है वो 18 बनता है, कितने सैंपल्स हैं जिनका मीन 19 है, कितने का 20 है, तो ये सारा रीड करना पड़ेगा। और इससे बेहतर है कि हम इसका एक टेबल बना लेते हैं। यस, इसका हम टेबल अठारह जो है 18 मीन एक दफ़ा आ रहा है, 19 दो दफ़ा आ रहा है, 20 तीन टाइम्स है, 21 इस दफ़ा चार दफ़ा है, 22 थ्री है, 23 टू टाइम्स है, 24 तो टोटल 16। अब आपको याद होगा फिर हमने नेक्स्ट स्टेप क्या किया था, रिलेटिव फ्रीक्वेंसी बनाई थी जिसको प्रोबेबिलिटी भी कहते हैं। मतलब क्या है, अगर मैं 16 में से 16 सैंपल टोटल हैं, एक सैंपल सेलेक्ट करूं और आपसे पूछूं क्या चांस है कि वो सैंपल जो 16 सैंपल्स बने हुए हैं उनमें से मैंने एक सैंपल लिया हुआ है उसका मीन जो है वो 18 होगा, तो आप कहेंगे जी अच्छा ओके, एक 18 है, वो N A over N S total 16, तो वन बाय सिक्सटीन, यानी कि रिलेटिव फ्रीक्वेंसी बना दें, उसी को हम क्या कह देते हैं, प्रोबेबिलिटी। तो ये हमने आप एक प्रोबेबिलिटी टेबल बना दिया। सेम एक्सरसाइज, 16 मीन, मीन का दोबारा से मीन, अब हमें पता है मीन ऑफ मीन्स फार्मूला वही है, रीडिंग चेंज है, three thirty six by sixteen एक दफ़ा बनेगा mean of means, variance of means वही फार्मूला, कैलकुलेशन डिफरेंट। पिछली दफ़ा आंसर आया था 1.67 और इस दफ़ा आंसर आ रहा है 2.5। स्टैंडर्ड एरर कैसे करेंगे? शाबाश, बिल्कुल जी, इसका स्क्वायर रूट ले लेंगे, लेकिन उसको हम स्टैंडर्ड डेविएशन की बजाय स्टैंडर्ड एरर जो है आ, वो हम कॉल करेंगे 1.58। अब ज़रा इस विद रिप्लेसमेंट के रिजल्ट ज़रा मैच करते हैं। पॉपुलेशन के चूंकि वही है तो पॉपुलेशन के रिजल्ट तो वही रहेंगे, वही मीन आ जाएगा, वही उसका वेरिएंस आ जाएगा। अब कनेक्शन क्या है, प्रॉपर्टीज क्या है, लेकिन इस दफ़ा सैम्पलिंग किस मेथड से की गई है, विद रिप्लेसमेंट से की गई है। अब नोट करें, सैम्पलिंग विद से की जाए, सैम्पलिंग विदाउट से की जाए, तमाम सैंपल के मीन्स जो होते हैं वो पॉपुलेशन मीन के बराबर होते हैं। तो mean of means is equal to population mean whether the sampling is with और विदाउट रिप्लेसमेंट। तो पहली तो प्रॉपर्टी विद और विदाउट दोनों के लिए सेम ही है, लेकिन सेकंड प्रॉपर्टी में देखें थोड़ा फर्क है। सेकंड प्रॉपर्टी में हमने जब उधर से मीन कैलकुलेट किया था मीन्स का वेरिएंस, तो वो था 2.5, और इधर जो है वो विदाउट रिप्लेसमेंट हो तो मैंने ज़रा डिफरेंट वे से ये प्रॉपर्टीज प्रूफ की थी, लेकिन अगर विद रिप्लेसमेंट हो तो ये प्रॉपर्टी जो है वो डिफरेंट वे से है, just sigma square by N. आप ऐसा कह सकते हैं, वो जो एक फैक्टर साथ लगा हुआ था ना, आ, अगर आप उसको याद करें, ये वाला जो फैक्टर साथ लगा हुआ था, जिसको मैंने एफपीसी का नाम दिया था, जिसको मैंने कहा था ये एफपीसी है, तो आप समझ लें कि अगर आप विदाउट रिप्लेसमेंट में एफपीसी वाला फैक्टर डिस्कार्ड कर दें तो हमारे पास जो बाकी बचेगा वो विद रिप्लेसमेंट के फार्मूले बच जाएंगे, सिग्मा स्क्वायर बाय एन, और यही वहां पर हमने लिखा हुआ है, yes, sigma square by N. तो ये सैम्पलिंग विद और sampling without replacement, that's all. शुक्रिया। नेक्स्ट टाइम हम नेक्स्ट चैप्टर के साथ जो है आ, वो हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे।